नमस्कार साथियों, ग्रुप डी की कट ऑफ को लेकर एक कन्फ्यूजन सा बना हुआ है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं। जो भी ग्रुप डी की कट ऑफ का इंतजार कर रहे हैं और रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं वो सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि मैं इसमें हर एक वो फैक्ट समझाने वाला हूं जिसके माध्यम से आप अपनी खुद की कट ऑफ निर्धारित करोगे और अपने आप को संतुष्टि दोगे। देखिए, मैं सबसे पहले मैं बात करूँ कट ऑफ को लेकर, क्योंकि कट ऑफ है कोई तो बता रहा है कि पैंसठ से सत्तर, सत्तर तक बता रहा है, और कोई बहुत सारे आप पोल देख रहे हो बार बार में, जो भी चैनल, जितने भी यूट्यूब चैनल हैं जहाँ पर पोल लगा रखे हैं, तो पोल में क्या आ रहा है कि पचास परसेंट से ज़्यादा बच्चे ऐसे आ रहे हैं जिनके सत्तर सत्तर से ऊपर आ रहे हैं। तो आप एक चीज़ सोच के देखिए, जब कोई भी पोल में अगर पचास परसेंट से ज़्यादा बच्चे आ रहे हैं सत्तर से ज़्यादा, तो कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो आपको मैं बता दूं कि ये पोल वाले जो आंकड़े होते हैं तो बिल्कुल फेक होते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जिस स्टूडेंट ने एग्जाम दिया भी नहीं है वो क्या करता है कि उसको देखना होता है कि कौन सी कैटेगरी में ज़्यादा आ रहे हैं, तो वो अपनी मर्जी से टिक कर देता है, क्योंकि ज़्यादा वाले पे कर देता है। तो इस वजह से पोल वाले आंकड़े को सच न माने। और जो कट ऑफ आपको दिखाई जा रही है, बार बार में आपको डराया जा रहा है कि कट ऑफ है वो ज़्यादा जाने वाली है। आप सोच के देखिए, पिछली बार जिस जोन के अंदर चार हज़ार पाँच हज़ार वैकेंसी थी और इस बार दस से ग्यारह हज़ार वैकेंसी है, और उस जोन की आपको कट ऑफ बताई जा रही है सत्तर तक जाके, पैंसठ से सत्तर बताई जा रही है। और यही आंकड़ा आप उठा के देखोगे तो पिछली बार जब ये वैकेंसी चार से पाँच हज़ार की वैकेंसी थी और उस टाइम पेपर भी बहुत ईजी था और स्टूडेंट की संख्या भी बहुत ज़्यादा थी, फिर भी पैंसठ वहाँ पे मेरिट है वो नहीं गई। तो इस बार बताओ किस बेस पे वो मेरिट को भेज रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि चार से पाँच हज़ार वैकेंसी की जगह वहाँ पर दस हज़ार वैकेंसी हो तो कट ऑफ क्या ही रहने वाली है। साथ में कितने कम स्टूडेंट ने वो एग्जाम दिया है, तो बहुत सारे ऐसे फैक्ट हैं जिनकी वजह से कट ऑफ है वो बहुत कम जाने वाली है। अगर आपके पचास प्लस बन रहे हैं तो आप एक उम्मीद लगा के रखिए, अपनी अच्छी उम्मीद लगा के रखिए और रिजल्ट का इंतजार है वो ज़रूर करिए, क्योंकि रिजल्ट के बाद में आपको पता चलेगा। क्योंकि नॉर्मलाइजेशन जो आप लोग बता रहे हैं कि परसेंटाइल में कम मिलेंगे, तो मैंने पीछे भी एक वीडियो डाला है, अगर आप पहली चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो वो मेरा वीडियो जरूर देखें। मैंने परसेंटाइल का फॉर्मूला बताया कि किस बेस पे निकलता है, तो ज़रूरी नहीं है कि इसमें आपको ज़्यादा नंबर ना मिले, क्योंकि परसेंटाइल में भी आपको दस दस पंद्रह पंद्रह नंबर है वो मिल सकते हैं। और पिछली बार नॉर्मलाइजेशन के अंदर बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिलने के बाद में वो कट ऑफ थी। तो आप घबराइए मत, पचास के आसपास अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो ये मान के चलिए आप सेफ जोन के अंदर आते हो। अब बात रही, देखो कोई भी आंकड़ा कहाँ पे पर भी क्या बताया जा रहा है कि पोल के माध्यम से बताया जा रहा है, जो कि सच नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, जिन स्टूडेंट के पचास के आसपास रो स्कोर हैं उनको सिलेक्शन की दौड़ में अच्छे खासे उनको किस्मत रख सकती है, क्योंकि ये मान के चलिए कि परसेंटाइल और नॉर्मलाइजेशन का एक खेल ऐसा होता है जो किसी भी स्टूडेंट को आपसे आगे निकाल सकता है, तो वो एक अलग बात है। बाकी मैं फैक्टली बता दूँ, मैं आपको आपका स्कोर अगर रो स्कोर पचास के आसपास है तो ज़रूर आपका सिलेक्शन है वो होने वाला है। अब मैं बताऊं, देखो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, देखिए जनरल कैटेगरी के अंदर आप सभी को पता है कि सबसे ज़्यादा जाती है मेरिट, तो उनमें देखिए आप सभी को पता है कि पचपन साठ के बीच में होने ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि अगर उसमें भी अगर पचास में मैं कह दिया मैंने पचास, तो जनरल कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट है उनको मैं बताऊँ पचपन साठ के बीच में आपके होने चाहिए, और जो ओबीसी के हैं उनको पचास से पचपन के बीच में, तो एकदम बिल्कुल सेफ में आते हो आप, एक आध जोन को छोड़ के।
और इस बार एक चीज़ और होने वाली है, ये मान के चलना, जिस जोन से पहले कट ऑफ हाई जाती थी उनकी कट ऑफ है वो कम जाने के ज़्यादा चांस है, क्योंकि वहाँ से जो एक्टिव स्टूडेंट थे रेलवे के, जो रेलवे की प्रॉपर तैयारी कर रहे थे, उन सभी ने वहाँ से फॉर्म नहीं लगाया, दूसरी जगह से लगाया। तो ये मान के चलिए कि कम रहने वाली है वहाँ से। तो मैं आपको कट ऑफ के लिए मैं बता दूँ, जनरल कैटेगरी में पचपन से साठ के बीच में जिनके आ रहे हैं उनका ज़रूर हो जाएगा, साथ में ओबीसी के पचास से पचपन और बाकी कैटेगरी जिनके पचास के आसपास हैं उन सभी का जरूर होने वाला है। अब देखिए परसेंटाइल किस बेस पे निकलता है। अब एक चीज़ देखिए आप, ये मान लीजिए आपकी शिफ्ट में सौ बच्चों ने एग्जाम दिया है। कितने बच्चों ने एग्जाम दिया आपकी शिफ्ट में? सौ बच्चों ने एग्जाम दिया। इनमें से, इन सौ बच्चों में से ये मान के चलिए कि आपका स्कोर बन रहा है पचास। कितना बन रहा है? पचास बन रहा है। अब एक चीज़ देखिए आप, अगर आपके सौ बच्चों में मात्र नंबर कितने बन रहे हैं, आपके पचास नंबर बन रहे हैं। आप वाली शिफ्ट में, दूसरे वाली शिफ्ट में भी सौ बच्चे एग्जाम दे रहे हैं और तीसरे वाली शिफ्ट में भी सौ बच्चे एग्जाम दे रहे हैं। ये मान के चलिए, आंकड़ा मान लेते हैं, तो सौ सौ बच्चों ने एग्जाम दिया। ये मान लीजिए आप वाली शिफ्ट में पेपर है वो ज़्यादा टफ है, तो टॉप जो स्टूडेंट है जिनके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर है उन बच्चों के ये मान लिया कि पैंसठ स्कोर आ रहा है। एक मान लीजिए आपका पचास है और जो टॉप स्टूडेंट है आपकी शिफ्ट में वो पैंसठ है, और दूसरे वाली शिफ्ट का टॉप स्टूडेंट हम मान लें, दूसरे वाली का ये मान लीजिए कि वो ज़्यादा ही है, तो उसमें मान लीजिए हम सत्तर मान लें, और फिर तीसरी का मान लें कि भाई कोई भी कितने भी नंबर आ रहे हैं, मैं एक मान के चल रहा हूँ, ठीक है, उसमें हमने मान लिया कि पिचहत्तर आ रही हैं। तो आपका स्कोर है पचास, फर्स्ट शिफ्ट में आपका एग्जाम है, सौ सौ बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, और आपकी शिफ्ट में जो टॉप बच्चा आ रहा है उनके पैंसठ नंबर है, और दूसरी शिफ्ट में टॉप जो स्टूडेंट जिनके ज़्यादा से ज़्यादा है उनके सत्तर हैं, और तीसरी में पिचहत्तर। तो इनकी तुलना में आपका जो शिफ्ट है वो हार्ड हुआ कि नहीं? हार्ड हुआ, जरूर हुआ। अब देखिए आपको परसेंटाइल में नंबर कैसे मिलेंगे, इसमें मिलेंगे देखिए सौ बच्चे हैं, आपके पचास आ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, उन सभी स्टूडेंट को देखिए फॉर्मूला ये दे रखा है रेलवे ने, सौ इंटू में कुल शिफ्ट में कितने स्टूडेंट है, सौ, सौ इंटू में आपको वो वाले आंकड़ा लिखना है जो आप जैसे आपके पचास हैं, तो पचास नंबर वाले कितने स्टूडेंट हैं, साथ में पचास से जिनके कम नंबर जिन स्टूडेंट के आ रहे हैं वो वाले स्टूडेंट, इन सभी को जोड़ दो। जैसे ये मान लो कि सौ बच्चों में से तीस बच्चे ऐसे हैं जिनके पचास आ रहे हैं या तो या पचास से कम आ रहे हैं, तो हमने लिख दिया तीस, ठीक है, ये वाला अपना परसेंटाइल स्कोर आ जाएगा। अब देख लीजिए सौ से गया, कितने मिल जाएंगे परसेंटाइल मार्क, तीस मिल जाएंगे आपको। पचास आपके थे, कितने हो गए अब अस्सी हो गए। तो इस बेस पे परसेंटाइल है वो निकलता है, आप अपना खुद भी निकाल सकते हो। तो जैसे ही आपको दिवाली पे है वो मिलने वाला है गिफ्ट, दिवाली पे रिजल्ट है वो जरूर आ जाएगा। और अगर आपके जितने भी नंबर बन रहे हैं, आपके रो स्कोर जो बन रहा है और आपका कौन सा जोन है वो आप कमेंट करके जरूर बताएं।